Jamia Millia Islamia में वैसे स्टूडेंट्स जो इस बार सेलेक्ट हो रहे हैं, यानी जिनका भी इस बार एडमिशन होगा Jamia में और जो पहले से पढ़ रहे हैं Jamia में, इसका मतलब यह है कि Jamia का स्टूडेंट्स होना चाहिए। अगर वो इस बार भी सिलेक्शन हो गया तो इसका मतलब भी वो Jamia में ही है, Jamia के स्टूडेंट्स कहलाएंगे, और जो पहले से पढ़ रहे हैं वो भी वो Jamia के ही स्टूडेंट्स कहलाएंगे। उन लोगों के लिए एक एप्लीकेशन फॉर्म आया है और ऑब्वियसली मेरे ख्याल से उनको फील करना चाहिए, मैं तो यही कहूँगा, इसलिए कि क्योंकि ये एक अच्छा ऑप्शन है किसी यूनिवर्सिटी में रखकर साइड से कुछ और अलग अलग कोर्सेज़ करने का। तो सबसे पहले अगर आप गूगल पे जाकर J M I C U dot in search कर लेंगे तो इसके बाद आपको क्लिक है to apply for foreign and Indian language का जो पार्ट टाइम कोर्सेज का जो सीन है, क्योंकि इससे पहले मैंने इसमें वीडियो बनाया था, आपने देखा भी था। इसमें मेरा ख्याल से स्टूडेंट्स को ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले क्या कहा जा रहा है, डायरेक्ट यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का और न्यू अकाउंट बनाने का ऑप्शन है, तो आप अपना अकाउंट बना लीजिएगा। फ्रेश अकाउंट बना सकते हैं, ऐसे ज़रूरी नहीं कि आप अगर आप पहले से पढ़ रहे हैं तो आप दूसरे अकाउंट बना सकते हैं, बना इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस ये कि आपको आईडी और पासवर्ड याद रखना चाहिए और सेम आईडी के थ्रू ही बना सकते हैं, मतलब भी बना सकते हैं। जैसे अगर आपका ईमेल आईडी एक है तो सेम ईमेल आईडी से भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। लेकिन अगर आप इस पर आएंगे, यहाँ पर अगर नोटिस करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये प्रॉस्पेक्टस है और इसके बाद क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो भी सारी चीज़ें मेंशन कर रखा है। जैसे कि अभी अगर हम बता दें, अदरवाइज देखिए इस नोटिफिकेशन को चेक करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑलरेडी है, आप वहाँ वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। आप जैसे जब डाउनलोड करेंगे तो उसके बाद जो एक न्यू इंटरफेस, मैं आपको बेसिकली ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज क्योंकि फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से जो है ये फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया और लास्ट डेट जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक है। तो अगर आप इसमें एलिजिबल हैं तो ज़रूर फिल कर लीजिए। सिंपली इसका जो क्लासेस जो रहेगा, ये क्लासेस जो चलेगा इसमें जो उसका लास्ट डेट जो रखा गया है वो ट्वेंटी फिफ्थ तक रखा गया है। मैं ये कहूँगा कि इसके जो क्लासेस जो चलते हैं वो सैटरडे और संडे में मोस्ट प्रोबेबली आपके चलेंगे, तो ऐसे में आपको टाइम भी मिल जाएगा क्योंकि आपके जो क्लासेस Jamia में चलेगा वो मंडे टू फ्राइडे चलेगा और सैटरडे संडे आपको छुट्टी रहेगा। तो सैटरडे संडे में आप चाहे तो ये सर्टिफिकेट वाला जो कोर्स का जो सीन है वो आप कर सकते हैं और आपके लिए डेफिनेटली हेल्प करेगा, मैं यही कहना चाह रहा हूँ। ये रहा देखिए सारे कोर्सेज़ का डिटेल और फी कितना आपको फॉर्म फिल फिल करने का चार्जेज है ये, और उसके बाद जो है सीट भी देख सकते हैं कितने साल के लिए वो भी देख सकते हैं। और इसके बाद ये और पे, पे कितना करना पड़ेगा क्योंकि एक साल का होता है तो एक साल आपको सेवेंटी टू हंड्रेड पेमेंट करना पड़ेगा। इसके अलावा और भी नोटिस आ रखा है, अगर आप ऑफिशियल वेब वेबसाइट पर बैक टू बैक आएंगे तो यहाँ पे जो date of compartmental examination for tenth and twelfth का जो प्राइवेट स्टूडेंट्स है, जो Jamia में एडमिशन लेते हैं प्राइवेट स्टूडेंट्स टेंथ और ट्वेल्थ का, उनका कंपार्टमेंटल का डेट आ गया तो वो ज़रूर चेक कर ले। मैं इसको सिंपल डाउनलोड करके भी दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें क्लियर पता चल जाए। देखिए कि जैसे ही क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड करते ही इसको सिंपल ओपन कर लेंगे। देखिए जैसे इस तरीके से जो है ओपन हो गया है अगर आप नोटिस करेंगे तो। और अब इसके बाद जो है यहाँ पे देख सकते हैं ये डेट के अकॉर्डिंग सेपरेट डेट दिया गया, उसी डेट के अकॉर्डिंग इनका कंपार्टमेंटल एग्जाम होगा। Thank you for watching this.